सब्सक्राइब कीजिए राजधने एजुकेशनल गूरूप पच्कोड या यूटूब चैनल को बेल आइकन दबाईए लेटिस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल एब भी जहिन जैराजधने कैसे हैं आप सभी मैं हमुद कुमार सिंग आप सभी का बाईलूजी मेंडर एक बार फिर से हमारे राजधनी परिवार के यूटूब चैनल पे आपका हार दिक स्वागत करता हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्षर को आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे जो मैमेलिया क्लास है उसके क्लासिफिकेशन को डिस्कस करने वाले हैं कि इस तंधारी जो यहां पे वर्ग होते हैं इसको कितने आगे सब क्लासे में डिवाइड कर सकते हैं उप वर्गों में with this particular classification of members. देखे, यहाँ पर जो mammalia class है, basically इसको कितने, जो है, sub-classes में divide करते हैं, मैं लिखा यहाँ पर all the members which generally belong with the mammalia class इसको three sub-classes में divide करते हैं, कितने, मैंने का यहाँ पर three sub-classes में इसको हम divide करते हैं, और इसमें से very first class जो है, इसे क्या कहते हैं, proto-theria कहते हैं लेकिन हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं यहाँ पर collectively एक साथ देख लेते हैं कि कौन-कौन से classes हैं जिसके बारे में हमें one by one study करना है देखिए कितने हैं मैंने का three classes हैं और कौन-कौन से classes होते हैं very first हम पढ़ेंगे proto-theria के बारे में किसके बारे में मैं आपको Proto-theria के बारे बताऊंगा जो की primitive टाइप के जो हैं मेंं धाज भी करना होता हूं लास्ट सब्क्लाइप इसे कहते हैं यू- प्रोटोथीरिया में जो वैल डेबलप्ट टाइप के जो भी इस्पिसीज होते हैं मैमल्स के वो यहां पर यू थेडिया सब क्लास से बिलॉंग करते हैं अब देखिए इन सभी पॉइंट को हम वन बाई डिसक्स करने वाले हैं तो वेरी फॉस्ट जो क्लासिफिकेशन का जो सब क्लास है आप यह देख रहे है मैंने कहा यह है यह क्या है मैंने कहा यह प्रोटो थीरिया है सप्रेशली हम इसमें अगर इसके जेंडल प्रपरटिज की बात करते हैं तो यहां पर वेरी फॉस्ट करेक्टर आपको देखने को मिल रहा है इस बाओड इस डैबलप्ड यह क्या होते हैं यह less develop होते हैं कम विक्सित होते हैं क्योंकि अभी मैंने कहा आपको कि इस particular subclass में क्या आते हैं मैंने का इस particular subclass में primitive type के जो भी members होते हैं क्या मैंने का primitive type के जो भी members होते हैं या इस्तंधारी होते हैं वो इसी class में आते हैं और इसी subclass में आते हैं और basically उसे क्या कह को Boy's Papasи क्या होता है पुम सिर्ड़ेशुम का मिनिंग होता है अब संद्रलावे इस सब क्लास में आते हैं जो कि कम दीक्षित होते हैं मतलब साथ-से क्या कहा जाएगा एंड कौल्ड एज रेप्टाइल लाइक में मैं चिक है इसे क्या रेप्टाइल के जैसे होते हैं चीक है अब देखिए इसी पॉर्टिकुलर प्रोटोथीरिया सब क्लास के बारे में हम नेक्स जनरल करेक्टर स्टड़ी करने वाले हैं और यह क्या होता है यहां पर आपको जो नेक्स करेक्टर आपको देखने को मिल रहा है इट इस कि यह जो पिन्नी है वो क्या होते हैं यहां पर अब सेंस होते हैं या फिर यह अनुपस्तित होते हैं यहां पर नेक्स करेक्टर को स्टेडि करते हैं यह क्या है यह है यहां पर क्या लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि स्तन गरंथियों का पाया जाना मेंमरी ग्लेंड का पाया जाना one of the important character of the mammals consider किया जाता है और यहाँ पर मैं आपको बता दू कि यहाँ पी जो इस्तन गरंती है इसमें क्या नहीं होते मैंने का यहाँ पर देखिए इस्तन गरंती में एक structure के बारे में study करते हैं जिसे कहते हैं निपल क्या कहते हैं इसे निपल कहते हैं कि actually में इसक पुला एरिया भी कहते हैं इसे वो देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे प्रोटो थिरिया में क्या होता है यहाँ पे निपल अपसेंट होता है तो यह इसका one of the important character हो गया अब देखिए इसके बाद मैंने आपको इसके बारे में कि यह औवी पेरस होते हैं हमने previous class में भी ड basically यह क्या करने वाले हैं मैंने का यह एग lying species होते हैं क्या होते हैं यह जो हैं अंडे देने वाले जीव होते हैं अंडे देते हैं और यह इसका exception है इसके अलावा जो भी होंगे वो कैसे होते हैं वो जरायूस प्रकार के होते हैं विवी पेरस प्रकार के होते हैं अब देखत ये हमें Australia Australia के साथ New Guinea ये सारे ऐसे particular जगे है, place है और साथ-साथ Tasmania, तो मैंने का टासMANια में मिलते हैं, Australia में मिलते हैं इसके साथ-साथ, ये New Guinea जगे भी मिलते हैं और ये कहा के हैसे होगे, मैंने का ये in habit हो गए, इसके Australia के New Guinea के और इसके साथ-साथ यह टेस्मेनिया के क्या होगे प्रवासी हो गए ठीक है प्रोटो थिरियन्स की मैं बात कर रहा हूं यहां पर अगर इस्पेशली हम किसकी बात करें यहां पर देखिए only one order is include in this subclass केवल एक ही particular order आता है और जिसके संदश्य क्या होते है order को बताया क्या कहते हैं इसको गन कहा जाता है क्या कहते हैं इसको इसको गन कहते हैं तो केवल एक ही order को हम इस subclass में consider करते हैं और यहां पर मैं आपको बता दूँ कि very first example है यहां पर इस ड्वेंड बैसिकली क्या है यह है और निथो रिंकस क्या है यह मैंने का इसी प्रोटो थिरिया subclass में जो एक्ज प्लेटिपस कहते है और यह डुच्वीड प्लेटिपस होता है इसके बारे में क्या कहते हैं Specifically इसमें बhe जो Bulgar इस्पीज उते हैं जो नरप्रजाती है उसमें क्या प्रिजेंट होता है मैंने का इसमें poison grande present होता है इसे हम क्या चैंटे इसे क्या क्या है है इसले कहते हैं इस का common name होता है उसमें poison gland present होता है male species में नरप्रजाती में ठीक है और यह first example हो गया हमारा prototheria subclass का अब देखिए यहां पर particular next class की बात करें इसे क्या कहते हैं इसे कहते हैं टेकी glosses कहते हैं या फिर क्या कहते हैं इसे इसे कहते हैं इसे इसे कहते हैं इसे इकाइडिना कहते हैं या spiny ant eater कहते हैं क्या कहते हैं इसे spiny ant eater कहते हैं अब basically मैं आपको बता दूँ कि यह जो टेकी glosser से इसको हमने बोला क्या हमने इसे बोला है spiny and titre मतलब यहाँ पे spiny कहने का मतलब क्या होता है spiny कहने का meaning है इनके body पे क्या पाए जाते हैं काटे पाए जाते हैं मतलब spines पाए जाते हैं अगर आपको previous मतलब कल के live session में मैंने जो आपको बताये था कि इनके body पे पाए जाने वाले hairs जो हैं अगर किस में modify हो जाए अगर ये hairs basically मैंने का spines में भी modify हो जाते हैं कुछ एक species में और ये वही है species जिसे क्या किया रहे हैं इसे किया रहे हैं यहां पे और निथो रिंकस के साथ आपको टेकी ग्लोसस एक्जामपल के बारे में पता होना चाहिए हमने इतनी सारी point को discuss किया सीधे lead करते हैं हमारे next particular slide के तरफ उसमें देखिए यहां पे आपको क्या दिख रहा है हमने जो अभी two special example के बारे में देखा आपको मैंने आपको ornithoryncus के साथ साथ हमने यहां पे किसकी बात कि थी यहां पे हमने Australian जो spiny antiter होते हैं keyglossus होते हैं उसके बारे में बात कि थी वहां पे देखिए यह जो दो particular figure या diagram आपको रिखाए दे रहा है first of all देखिए हम यहां पे इस figure की बात करते हैं figure 1 की बात करते हैं तो यहां पे देखिए यह क्या है यह Australia में पाए जाने वाले यह मैंने आपको इसके जगह के बारे में भी बताया था कि basically कहां पाए जाते हैं तो मैंने कहा यह Australia में पाए जाने वाले spiny antiter है यह कुछ इस तरह से होते हैं और मैंने अभी कहा था कि इनके body पे पाए जाने वाले hairs, rome किस में modify हो जाते हैं मैंने कहा यह spines में क्या होते हैं modify हो जाते हैं मतलब यह कांटे में परिवर्टिट हो जाएंगे चीक है अब देखिए यहां पर इसे tachy glosses के बारे में देखा और यह जो आपको यह typical diagram दिख यह यहां पर और निथो रिंकस का है क्या है यह मैंने का और निथो रिंकस एनाटिनस species है जिसे हम सामाने नाम क्या कहते हैं इसे duck-built platypus कहते हैं तो आप यह देख रहे हैं कि इसके anterior fit पर क्या present है मैंने का यहां पर anterior fit पर कुछ एक जाल की जैसा structure present होता है कुछ एक wave के जैस पर nostrils present है और इसका जो आगे का जो structure होता है mouth का जो part होता है basically क्यासा होता है मैंने का यह flat end होता है मतलब समतल होता है यह आपको आगे का जो surface दिख रहा है वो flat end आपको देखने को मिल रहा है अब देखिए यहां पर हम अगर इसकी बात करें particular हमने anterior fit के लिए यह बोला कि य यहां पर क्या है यह जाल जैसे structure होते हैं लेकिन अगर इसके posterior fit की बात करते हैं तो यह कैसे होते हैं यह क्लो केते हैं इसे नाखुन जैसे structure होते हैं और यहां पर इनके अंगलियों में भी क्या होते हैं यहां पर जाल होते हैं वेब होते हैं इसलिए इस तरह के अंगलियों क्या study करने वाले हैं अब मैं आपको यहाँ पर next slide के बारे हम discuss करने वाला हूँ प्रोटोथिरिया के बारे में हमने special जो भी characters थे उसके बारे में one by one हमने discuss किया now we are going to discuss about the next particular subclass and what is it हम यहाँ पर study करने वाले हैं मार्सू प्रोटोथिरिया में यहाँ पर हम next subclass के बारे में study करने वाले हैं मैंने कौन कौन से subclass होते हैं मतलब यहाँ पर मने आपको बताया था prototheria, metatheria और utheria हमें three subclasses के बारे में study करना होता है और इस में से भी हमने यहाँ पर basically first class को study कर लिया है अब यहाँ पर second subclass को study करने वाले हैं और यह کیा है यह basically हम पढ़ने वाले हैं metatheria के बारे में मेताथःया के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसे हम marsupials कहते हैं क्या कहते हैं Marsupials कहते हैं क्यों कहते हैं हम यहाँ पर first of all यह discuss करते हैं मारसू πियल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहां पर क्या प्रेजेंट होता है मैंने का यहां पर there is a presence of मारसू पियम क्या होता है यहां पर मार्सूपियम या मार्सूपियल पाउच लाइक structure होते हैं कुछ एक ठैली जैसे structure होते हैं आप simply अगर बात करें कि यह मार्सूपियम और मार्सूपियल पाउच आपने कहा देखा होगा आपने macropus मतलब कंगारू को देखा होगा वहाँ पे उसके पास जो हैं मार्सूपियम या फी जिसे हम हिंदी में कहते हैं सिशूधानी क्या कहते हैं इसे सिशूधानी कहते हैं वो मार्सूपियम लाइक structure कंगारू या macropus में present होता है जिसमें वैसे किली क्या करते हैं वो बैसेकली क्या करते हैं अपने जो newly born baby है उसको save करते हैं उसको production provide करते हैं अब इसके साथ-साथ यहां पर हम क्या बात करें presence of pinny यहां पर ear pinny भी क्या होते हैं present होते हैं बैसेकली यहां पर लेकिन इससे पहले वाले जो सब class हमने study किया था prototheria वहां पर यह ear pinny क्या थे absent थे but in this particular class which is basically none as metatheria यहां पर यह पिन्नी क्या होते हैं present हो देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर हम यह tell वाले पार्ट की बात करते हैं तो यहां पर tell क्या होता है थिक होता है थिक से थिक के सांसा क्या होते हैं मैं यूज किसमें आता है मैंने खा it is generally used as a balancing organ यह संतुलक संदशना जो भी होती है बैलंसिंग और्गन को क्या बोलेंगे इसे कहते हैं संतुलक संदशना या संतुलक अंग कहते हैं चिक है तो यह क्या होते हैं यह संतुलक अंग होते हैं जो basically यहां पर इस वर्ग के या इस को balancing organ के रूप में भी यूज़ करता है यह पिना प्रिजेंट होता है मार्सुपियम भी क्या होता है प्रिजेंट होता है इसके बाद देखिए मैंने का यहां पे अगर इस पेशली अगर पैनिस सिश्न की बात करते हैं विच इस अ कॉपुलेटरी और गन कॉपुलेशन के प् गरभाशे कहते हैं या फिर यहां पे external genitalia जिसे हम क्लाइटोरिस कहते हैं इसकी बात करें तो इसके नमबर कितने होते हैं मैंने का यहां पे इन सभी basic structures के नमबर जो की reproduction मतलब जनल से संबंग्दित सरशनाएं हैं इसके नमबर कितने होते हैं टू होते हैं दो पाए जाते ह मैंने का यहां पे दो penis present है दो vagina present है दो गरभासे present है और दो clytoris present है clytoris को कहते हैं उसको प्रकट करने के लिए यहाँ पर कलाइटोरिस के बारे में भी study करते हैं यह कुछ एक जिल्ली नुमा structure होते हैं अब देखिए यहाँ पर basically मैंने कहा इन सभी basic structure which is related with the reproduction इसके number कितने होते हैं अब यहाँ पर next point क्या है absence of true placenta देखिए यहाँ पर placenta क्या है? placenta के बारे में आप जानते हैं कि develop होते हुए जो यहाँ पर embryo होते हैं और साथ-साथ जो maternal body है जो यहाँ पर माता या फिर जो है basically parent की जो body है और साथ-साथ अगर embryo के बीच में अगर एक प्रकार के जैविक संबंद की बात करते हैं biological connection की बात करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? इसे हम placenta कहते हैं और यहाँ पर यह जो placenta है यहाँ पर true type का placenta क्या होता है? मैंने का true type का placenta यहाँ पर absent होता है चीक है? और साथ-साथ penis, vagina, uterus और klitoris के number कितने होते हैं? दो-दो होते हैं अब देखिए next particular structure यहाँ पर हम points को discuss करने वाले हैं जो यहाँ पर present होता है मैंने का they give the birth चीक है? यह क्या देते हैं? मैंने का they give the birth to undeveloped young ones which are kept into the marsupium till the complete development. देखिए मैंने आपको first of all यही discuss कर दिया था किसमें marsupium present है और अगर यहाँ पर marsupium present है तो basically यह आवविक्सित प्रकार के young ones होते हैं, सिशू को क्या करते हैं? आवविक्सित प्रकार के सिशू को जन्म देते हैं, give birth, मतलब आवविक्सित प्रकार के सिशू को जन्म देते हैं और उस particular यह इसे रखते हैं और कब तक रखते हैं जब तक कि इसमें क्या नहीं हो जाए जब तक कि इसमें पूर्ण विकास या डेवलोप्मेंट नहीं हो जाता तो यहाँ पे विकास की अवस्था को प्राप्ट करते हुए तक यहाँ पर यह मार्सु पीम जैसे structure अपने सिस्रुधानी में अपने यंग वन्स को शिशु को क्या करते हैं अपने आव लिप्शित या अंडबलिप प्रकार के जो शिशु होते हैं उसको रखते हैं चीक है औ यहाँ पर मार्सु पीम पहुच प्रेजेंट होता है यहाँ पर प्रेजेंट है यहाँ पर यूझे तील यह और बड्र होते हैं यहां पर नमबर की बात की हम ने विजऑन आयोने की बात की युट्टेरस कर्वासित की बात की और GTA साथ external genitalia यहाँ पे kleitois की बात की इंसरी की नंबर केतने होते हैं दो होते हैं इसमें true type के सत्य प्रकार के जो अपरा है placenta को क्या केते हैं इंदी में इसे कहते हैं अपरा चीक है यह जो है माता के सरीर और विक्सित हो रहे भून के मद्ध में एक जैविक समंध है और टाइप आप निट्रेंस पोशक प्रदाथों को पहुचाने का जो है सिशु तक एक माध्यम होता है एक मेडियम होता है एक स्टक्चर होता है इसे placenta कहते हैं लेकिन इसमें सत्य प्रकार के या फिर डेबलब टाइप के placenta नहीं पाए जाते है किस में मैंने कहा यहाँ पर मार्सु पियल या मेटा थिरिया में अब देखिए मैंने कहा यह जो अपने आवविक्षित प्रकार के सिशु को जंग देते हैं वो आवविक्षित प्रकार के सिशु तो मार्शु पियल पॉच में क्या करते हैं, यहां पर पूर्ण विक्षित होने तक क्या होते हैं, डिपेंड रहेते हैं, अब देखिए, यहां पर अब हम बात करने वाले इसके next character के तरफ, यहां पर next character जो है हम पढ़ने वाले हैं, यह क्या है, it is about basically, यहां पर हम next character देखें यहां पर next slide, यहां पर जो हमने यहां पर subclass जो study किया है, उसके बारे में study करने वाले हैं, कि subclass में हमें कौन-कौन से example पूर्ण हैं, तो हम देखने वाले हैं इसके example के बारे में कि आखिर यह जो हमारा second subclass है, जसे हम Metatheria बोल रहे हैं, या Marsupials बोल रहे हैं, तो इसमें क्वार करेक्टर दिया हुआ है यहाँ पे हमने जिस तरह से प्रोटाइरिया सब क्लास के बारे में शड़ी किया था कि वह किस बेसे कि अमेरिकां और तसमानिया में पाए जाते हैं। इसके बाद देखी एक्जामपल की बात करेंगे वेरी फर्स एक्जामपल यहां पर ओपसम है जो की कैसे होते हैं मैंने का देखी यहां पर एक special point दिया हुआ है डाइडल्फिस क्या होते हैं डाइडल्फिस आप जानते हैं कि इस particular पाइन वारे जो भी जीव होते हैं इसमें नमबर और आफ यो ते यह सभी वेजाइन राट यह सभी दो होते हैं तो उसी particular जनाम से संबर्ण होते हैं यह दो होते हैं यह से क्या केते हैं डाइड या डाइट डेल्फिक केते हैं, जिसके बारे में आपने असकेरिस में भी पढ़ा होगा, ठीक है, आपने असकेरिस में जो फीमेल इसकेरिस है, वहाँ पर मैंने ये टम बताये हुआ था, जब हमने एसके हलमिन्थीस फाइलम को क्या किया था, राउंड वाम, गोल करमी के बा गर्बकाल या गर्भावस्ता, तो देखिए, यहाँ पर जेस्टेशन जो पीरेड होता है, मतलब गर्बकाल जो होता है, वो कितने डेस का होता है, मैंने का ये 12 से 13 दिनों का होता है, मतलब 12 तो 13 डेस का होता है, किस पॉर्टिकुलर जीव की बात कर रहे हैं, ओपोसम की ब आए जाते हैं अब देखिए इस पॉर्टिकुलर डायग्राम के दिरूब हम समझने की कोशिश करते हैं मैंने का यह क्या है आप जानते होंगे यह मेक्रो पर से या कि कंगारू है इस कंगारू के स्टॉक्टर को अगर आप अब्जब करें कैरिफुली तो यहां पर देखिए यह जो पार्टिकुलर पार्ट है यह मार्सूपियम है और इसी मार्सूपियम में जो इलडेबलप स्टेज में इसके यंग वन्स होते हैं मतलब यहां पर अव्रुक्षित अवस्था में जो शिशू होते हैं उसको क्या करते हैं यह यह क्या करते हैं बैसकली यह कंटेन करत और तब तक रखते हैं जब तक उसमें जो है डेबलप में नहों जाए वो फुली मेच्योर नहों कि है तो आमने यहाँ प्हों की बात की सकेंड सब क्लस की आप सीधे तो हम लीड करने सत्ते प्रकार के जो स्तंधारी होते हैं उसे हम कहते हैं यूथिरिया या फिर इसमें आने वाले सब्सक्राइश को कहते हैं यूथिरियां जीव आते हैं इससे पहले जो हमने सब क्लास की बात किती, मैंने कहा था, वहां पर अपरा होते तो है, लेकिन वो अल प्रिक्षित होते हैं, और यहां पर well developed placenta present होता है, और ऐसे mammal या ऐसे इस तंधारी, जिसमें well developed placenta होता है, अपरा होता है, उसे क्या कहते है? उसे कहते है, placental mammal, क्या बोलते हैं उसे उसे placental mammal केते हैं और यह जरायूस प्रकार के होते हैं कैसे होते हैं यह मैंने का यह जरायूस प्रकार के होते हैं मतलब यह वीवी पैरस प्रकार के होते हैं अब देखिए इसमें हम next character की बात करते हैं presence of pinny यहाँ पर क्या present होता है यहाँ पर middle year का जो part होत उसमें क्या नहीं था, मैंने का वहाँ पे नेपल या टे mean like structure नहीं थे, और यहां पर प्रेजेंट होता है, क्यों? क्योंकि हमने इसे कहा 70 प्रकार के मेंगल, इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर चेंवे के लिए यहां के jinot के जो भी advanced character होते हैं, और इसके इसतन गरंथी में क्या present होता है मैंने का यहाँ पर tits याफी इसे क्या कहते हैं यहाँ पर कहते हैं इसे हम nipple यह nipple कहते हैं highly pigmented area जिसके बारे मैंने आपको बताया अब देखिए यहाँ पर nipple present है और साथ-साथ हम यह कहते हैं कि आपको मैने previous lecture में एक point बताया था, कि brain से सम्मनधी term, जो कि आ, क्या कहते हैं, इसे कहते हैं, corpus callesum, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, corpus callosum कहते हैं, और यह जो corpus callosum है, वो actually यह क्या है, एक brain mustics के समरचना का एक भाग होता है, cerebral hemisphere की बात करते हैं, अब देखिए इसके और next character के बारे में study करते हैं यह है presence of true placenta मैंने आपको starting में ही क्या दिया था कि यह placenta में मिमल है इसमें सत्य प्रकार के क्या होते हैं अपरा पाए जाते हैं और इसके लिए जो specific term biological term दिया जाता है इस सत्य प्रकार के placenta के लिए वो क्या होता है अब देखिए यहां पर हम discuss करने वाले इसके next character को कि presence of single vagina and uterus इसमें क्या present होता है इसमें के वाले single vagina मतलब यो नी single यो नी present होते हैं लेकिन इससे पहले आने वाले जो सब class थे उसके members में आपने देखा था ओपोसम में हमें discuss किया था डाइडल्फिक कंडिशन के बारे में जिसमें वेजाइना, यूटेरस, पैनी सभी कितने होते दो थे चीके लेकिन यहां पर यूठिरिया में क्या कहते हैं कि केवले एक single vagina, single यो नी और साथ single गर्भा से क्या होता है प्रिजेंट होता है चीके और देखिए यहां पर यह पॉइंट आमने और डिसकस कर लिया है कि अब इस particular सब class के member कैसे होते हैं जरा यूज प्रकार के होते हैं यह well developed शिशू को क्या करते हैं जर्ण देते हैं यहां फिर baby born करते हैं देखिए हमने यहां पर जो भी character पड़ा है उसको one more time revise कर लें मैंने का यूठिरिया जो basically sub class है इसमें जो mostly advanced type के जो members आते हैं वो इसी particular sub class में आते हैं मैंने का यह क्या होते हैं यह basically यहां पर वीवी प्रश होते हैं developed young ones को क्या करते हैं developed confessu को जन्ग देते हैं ए और इसमें placenta भी true type के होते हैं यहां पर memory gland में क्या present होता है, nipple present होता है यहां पर Já है about yourён backward brain से सब्दित structure यहां पर present होता है यहां पर true type के placenta present होते हैं इस placenta को यहां पर क्या में कहा जाता है Allanto-Caurionic Placenta केते हैं Presents of यहाँ पे कितने Vezina और कितने यहाँ पे Presence होता है तो single Vezina और single Uterus Presence होता है और साथ-सत हमने Vee Paisas के बारे में अलड़ी study कर लिया है चीgler इसके बाद next particular यहाँ पे हम discuss करने वाले इसके character को देखिए यहां पर आपको क्या दिखाई दे रहा है हम अब यह जो थर्ड सब क्लासे स्पेशली हम थर्ड तीसरे उपवर्क की बात करें तो इसको अलग-अलग प्रकार के मतलब यह सब क्लास से तो दिवाइट किसमें करेंगे हम गन में डिवाइट करेंगे तो हम इसको अलग-अलग प्रकार के गन या ओर्ड में इसको डिवाइट करते हैं विभाजित करते हैं और यह गन कौन-कौन से होते हैं देखे मैंने का इसमें जो फॉस्ट यहां पे हम गन के बारे में study करने वाले हैं, प्रत्थम परकार का जो order है, इसे क्या कहते हैं, इसे insectivora कहते हैं, क्या कहते हैं, insectivora, नाम से ही मालुम चल ला है कि इसमें कुछ न कुछ परकार के कीट प्रकति insects की बात करने वाले हैं हम देखिए अब ये जो insectivora है हम कह रहे हैं insectivora लेकिन हलाकि ये insects नहीं है ये तो mammals पढ़ रहे हैं mammals में third sub class eutheria पढ़ रहे हैं और eutheria में जो first order है इसे करते हैं insectivora insectivora में basically जो भी mammals आते हैं वो भक्षन करते हैं कि इसका insects का यह कीच का भक्षन करते हैं, food source या भोजन के श्रोत के रूप में इस्तिमाल करते हैं, तो मैंने कहा यह कैसे होते हैं, यह smallest and primitive mammals होते हैं, सबसे छोटे होते हैं, और यह आदिम प्रकार के mammals होते हैं, और basically अब इसे क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे insectivorous, insectivorous तो वो करते हैं, इसके बाद देखिए अगर example की बात करें, तो example में यहाँ पे sorex होता है, क्या होता है, sorex होता है, इस particular diagram में जो आपको species दिखाई दे रहा है, यह क्या है, यह sorex है, और sorex किसमें आते हैं, insectivora में आते हैं, जिसका nature क्या होता है, कीट भक्षी होते हैं, यह क्या हो होते हैं, इसको हम कहते हैं, कीट भक्षी, ठीक है, तो यह insectivora type क्यों होते हैं, साथ सत हमने यह कहा, कि यह जो शुरू होते हैं, smallest mammal होते हैं, इसके बारे में हमने अभी जो है देख लिया था, इस particular point में कि यह क्या होते हैं, smallest होते हैं, तो इस diagram में आपको जो species दिख रहा है जो mammal आपको दिख रहा है, यह basically क्या है, insectivora order में आने वाला शुरू है, जिसे हम क्या कहते हैं, sorex भी कहते हैं, चलिए, अब सीरे lead करते हैं, next particular character के तरफ, यहां देखिए, हमने यहां पे प्रथम परकार के जो gun है, उसके बारे में study किया था भी, जिसे हमने कहा था insectivora, मैंने का chiroctera है, और basically इसमें किस परकार के mammals और स्तंधारी आते हैं, वो mammals जिसमें थोड़ा बहुत जो है, उरने की tendency होती है, मैंने का इसमें flying mammals आते हैं, क्या, मैंने का उरने वाले स्तंधारी आते हैं, जैसे example के तोर पे, अगर हम किस की बात करें, बैट की बात करें, आप सब भी जानते हैं, बैट को क्या कहते हैं, चमकादर कहते हैं, तो यहाँ पर देखिए, flying mammals है, जिसे basically हम बैट कहते हैं, तो यह इसी particular order के सब्रश्य होते हैं, member होते हैं, अब देखिए, यहाँ पर अगर इसके version की बात करें, यहाँ पर इसके testis की बात करते हैं, तो testis कैसा होता है, मैंने का अब इसका testis abdominal होगा, देखिए, यहाँ पर कुछ एक specific point है, यहाँ पर देखिए, यह जो है, starting में मैंने का utherians तो होते हैं, लेकिन utherians में भी basically इसके जो testis की बात करते हैं, वो उदर गुहा में मिलते हैं, extra abdominal condition की बात करें, तो वो नहीं देखने को मिलेग यहाँ में क्या मिलेगा, abdominal देखने को मिलेगा, मतलब यह बाहर नहीं होते हैं, इसमें version, abdominal cavity से, abdominal cavity के अंदर ही होते हैं, अब देखिए, यहाँ पे सीधा सा first example, यहाँ पे आपको दिख रहा है, इस order का, वो क्या है, teropus, क्या है, teropus, यहाँ पे peace island होता है, तो teropus क्या होता है, कि flying fox, इसका common name क्या होता है, इसका common name होता है, flying fox, चीक है, इसे flying fox कहते हैं, जो कि इसी particular chiroptera का क्या है, member है, और यह किस प्रकार के प्रकार के tendency को show करते हैं, मैंने का यह frugivorus होते हैं, क्या से होते हैं, frugivorus होते हैं, basically यह क्या खाते हैं, मैंने का, यह basically fruit को खाते हैं, फल को होते हैं fruits खाते हैं इसे लिए से frugivores कहते हैं चीक है तो हमने teropus या flying fox frugivores के बारे में study किया अब देखिए इसी का second example आपको दिख रहा है decimodus चीक है अब यह decimodus जो हैं इसे क्या कहते हैं इसे कहते हैं vampire bait क्या कहते हैं यह एक vampire term provide करते हैं इसे कहा जाता है sangu worus sangu worus को क्या कहते हैं कि रक्त को जो चूसने वाले होते हैं रक्त को शक करने वाले इसको चूसने वाले या फिर इसी को कह सकते हैं क्या इसको कह सकते हैं blood sucking यह कैसे होते हैं यह basically blood sucking टाइब के होते हैं तो देखे आपने यहां पर रिखा कि डैस्मो डस्ट होता है वह वेंपाइर वेट कलाते हैं और वेंपाइर वेट के साथ सब्सक्राइब करते हैं रक्त को चोसने का कारी करते हैं ब्लड सक करने का वक करते हैं अब यहां पर देखिए यहां पर हमने यह क्लास तो यहां पर माल है उसमे सब क्लास थरड हैji कौन सा है जो दिल्द कैसि क्लास सब्सक्राइब कर द मरें और ये बारे में पड़क है यह युण दिल्द कर दे 차 श सब्सक्राइब कर दा कर दा है तो जो order है वो क्या है largest order है इसके बार देखिए next character क्या है आप जानते हैं incisor क्या होते हैं आप सब्सक्राइब को पता है हमने basic point में जब दांत के बारे में चुटी किया था मैंने तित का classification on the basis of their shape and the function बताये था shape के basis पे जो heterodont होते हैं या विशम दंती होते हैं उसमें कारी के अधार पे incisor प्रकार के तित होते हैं जैसे हमने ICPM incisor, canine, premolar और molar तरह के बढ़ थे तो इसमें basically जो incisor प्रकार के तित होते हैं यह basically आप जानते हैं इसका work क्या होता है, cutting का होता है, यह food के particles को cut करते हैं तो इसमें their incisor grow constantly, यहाँ पे नियमित रूप से या नियत रूप से constantly यहाँ पे इन में पाए जाने वाले जो incisor प्रकार के तित होते हैं वो क्या होते हैं, grow करते हैं, विर्धी को दर्शाते हैं, develop होते रहते हैं यहाँ पे देखी एक्जांपल, एक्जांपल क्या है, एक्जांपल है यहाँ पे गिनी पिग, फर्स्ट एक्जांपल क्या है फर्स्ट एक्जाम्पल यहाँ पे है गिनी पीग और गिनी पीग का common name क्या है मैंने का इसे कहा जाएगा केविया क्या कहते हैं तो गिनी पीग को commonly क्या कहा जाएगा इसे केविया कहते हैं और देखिए हम यहाँ पे basically rodentia order के बारे में पढ़ रहे थे largest order है इसमें पाए जाने गिनी पीग केते हैं और इसी गिनी पीग को commonly सामानी रूप से हम केविया कहते हैं तिकके हमने इतने सारे point को discuss करने के बाद सीदे हम यहाँ पर इसमें आने वाले next example के बात कले ते है यहाँ नेक्श्ट पर तो देखिये क्या है, मैंने का देखिये यहां पर जो next example होता है, जो इसका कंगारू रेट क्या होता है, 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 इसका कंगारू रेट क्या कहते हैं is describe यहां पें नहीं पीते हैं और इस हमने कहा क्या से हमने कहा है कंगार१ कंगार चुकि यहां पर कभी पानी नहीं पीते से लिए क्या कहेंगे इसे डेजर्ट रेट कहेंगे जला भाव वाले चेतर में भी आसाने से रह सकते हैं यह उनमें पाएजने वाला एडेप्टेशन होता है जो उनको एड़र्स कंडिशन जैसे की डेजर्ट एरिया में भी रहने के क्या करता है इसके साथ साथ हमने कहा कि यह कया कहते है डायो पोडूमी कहते हैं सप्विररी घर लुध या घर में पाय जाने वाले रेट की बात करें इसे क्या कहेंगे इसे रेटर्स कहते हैं क्या कहते हैं इसे रेटर्स कहते हैं जिसका साइंटिफिक नेम क्या होता है इसके साइंटिफिक नेम में जो जेनरिक नेम होता है और स्पेसिफिक नेम होता है मतलब जातिये नाम और वंस ये नाम दोन नेक्स पर्टिगुलर ओडर की तरव देखिए ये क्या है? यहाँ पर आपको रिखाई दे रहा है, přॉली डोटा, ठीक है? अगर यहाँ पर नेक्स ओडर folly dota gun की बात करते हैं तो यहाँ पर first point क्या दिया हुआ है कि यहाँ पर क्या absent होता है यहाँ पर teeth absent होता है और इसमें पाए जाने वाले अगर tongue की बात करते हैं जीवा की बात करते हैं तो यह कैसे होते हैं मैंने कहा इसमें पाए जाने वाले tongue दोते हैं पैजने वाले जीवा कैसे हैं लंबे होते हैं किस गयंद यहां इंभाट करें इस ओडर की बात करें, यहां पे क यहां पे क्या प्रेजेंट होता है, कुछ एक होर्णी प्लेट, कुछ एक काटेदार पटिका जैसी कुछ सन्रिस्टना ही पाये जाती है होर्णी प्लेट का पाये जाना भी, यहाँ पर फॉली डोटा वर्ग के सरदिश्चियों का ही क्या है बिलाक्षनी कुंदर्म होता है देखिए यहाँ पे हम देखेंगे claw मतलब नकर या फिर कुछ एक नाखुन के सवान curve like जो structure होते हैं यह present होते हैं और यह काफी क्या होते हैं मैंने का यह काफी powerful होते हैं मतलब यहाँ पे सक्टिशाली होते हैं मैंने का claw भी पाये जाते हैं कुछ एक मूरे हुए claw बैसिकली यह कुछ इस प्रकार के यहाँ पे क्या होते हैं यहाँ पे claw या फिर नाखुन पाये जाते हैं और यह जो की बहुत ज़्यदा powerful nature की होते हैं अब देखिए यहाँ पे अगर example की बात करें इस फॉली डुटा ओर में आने वाले जो हम एक जामपल की बात करें यहाँ पे single example given है जो कि क्या है मैनिस अब देखिए मैनिस इक्जामपल इंपोटेंट है मैं यहाँ इसको star mark कर रहा हूं क्योंकि यहाँ से scaly ant eater है देखिए हमने इससे पहले आने वाले सब क्लास में बढ़ा था टेकी ग्लॉसस के बारे में वहाँ पर उसको कहा था क्या उसको spiny ant eater कहा था लेकिन यहाँ पर क्या है यह है scaly ant eater क्यों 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 हमने previous lecture में यह discuss किया था कि mammals पे basically उसके body पे hairs present हो सकते है sometime कुछ सदशियों में यह hair scales और spines में भी modification शो कर सकते है और यहाँ पर यह जो scales होते है basically किस में present है मैंने का ant eater जिसे basically क्या कहते है manis कहते है इसका common name pangolin भी होता है और इसके body पे hairs जो है वो रुपांदरन दर्शाते है सल्क में चिक है तो इसके अली को क्या कहते है शल्की कहते है सल्की ant eater कहते है चिक है अब सीधे हम next order की तरब लीट कहते है it is about the यहाँ पे है लेगो मॉर्फा लेगो मॉर्फा जो order होता है इसके बारे में हमें क्या पढ़ना होता है कि यह क्या होते है exclusively मतलब यह completely पूर्ण रूप से कैसे होते हैं यह हर भी वोरस होते है हर भी बोलस मतलब यह basically क्या कहेंगे इसे कहेंगे basically जो भी यहाँ पे plant eater होते हैं क्या होते हैं जो भी यहाँ पे plant eater होते हैं मतलब यहाँ पे अपने food source होता है basically कोई भी plant हो सकता है तो यहाँ पे बिल्कुल शाकाहारी जो है nature के होते हैं फ्लैइस इट नहीं करते हैं, मांस को नहीं करते हैं, मांस को खाने वालिगो को कहते हैं, कार्डिवौरस, यहां पर हरभी वरस के बारें बताया है, प्लांट टिटर कहते हैं, जो कि यहां पर LeGo Mor cosplay order में हम पढ़ रहे हैं, अब देखिए, सीधे हम बात करते हैं, इसमें अगर canines type के tea टित की बात करें तो यह यहाँ पर क्या होते हैं absente होते है canines tea वही जो basically tiering guess food particles को जो है यहाँ पर tear करने के लिए इसको फारने के लिए जो है इसको small particles में divide करने के लिए present होते हैं यहाँ पर canines absent होते हैं लेकिन basically यह क्या formation करते हैं यह यह टाइज wal их certainty प्रकर clairement सोते हैं अब देखिए यहां पर वहर फॉति एंप less हैं यहां पर फिर्श्ट एंपल्ट क्या है है यहां पर है फिर्श्ट एईपल ओरिक्टो लेगस और इक्टो करते हैं कभी आपने रेबिट को जो है ऊंस्काते यह क्या होते हैंясकोente ज़न कि रिग्ट करते हैं कर दो यहां पर हम सीध्वी रीट करते हैं नेक्स पॉट्रिक्यलर यहां पर हम order के बारे में study करने वाले हैं and it is about the carnivora अब हम यहां पर carnivora जो गन होता है जो इससे पहले आने वाले जो order होते हैं उससे जएधा develop होते हैं आती विक्षित प्रकार की होते हैं इसके बारे में हम देखते हैं देखिए carnivora जो order होता है basically यह कैसे होते हैं मैंने का यह active and the powerful जो carnivorous animals होते हैं वो इसी particular order में आते हैं जो भी flash eater अब हम देखिए यहां पे plant eater न बोलके इसको क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे flash eater क्या बोलेंगे flash eater बोलेंगे तो यहां पे flash को खाने वाले मांस को खाने वाले मीच को खाने वाले जो animals होते हैं वो क्या होते हैं powerful सक्तिसाली होते हैं और यह इसी particular order से बिलोंग करते हैं गंद से संबंदित होते हैं देखिए canines की बात करें canines प्रकार के तित अब यहां पे present होता है क्यों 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 बैसे क्लीं क्या हमने की क्या करने के लिए किसकी आवसकता है क्यों कि क्यूंकि क्यों प्रेजंस ओफ करते हये यहां मने का यह其實 कर थे दिवाइट करने का अवर्क करते हैं, अब देखिए यहाँ पर basically होता है presence of cremosis año यहाँ पर यहाँ है केlles snail teeth, अब यह carnesial teeth क्या होते हैं मैं आपको बता दूँ ऐसे teeth जहाँ पर basically upper molar जो होते हैं upper molar या pre molar और lower pre molar जो होते हैं वो क्या होते हैं, absent होते हैं यहां पर देखिए मैंने का यह कैसे होते हैं केरी अनिमल जिसके तित में अपर और लवलर मोलर नहीं पाय कहते हो उसके बार देखेंगा पर क्या दिया हुआ कि में मेरी क्लेजा चाहिए अब क्या है मियां मिदर ऑप्यां मिदा सेสब्वमंतित होता है सीधे example के तरब लेड करते हैं Way। फॉर 스्प एक्वड आप देख रहे हैं ये क्या है लेपड का आप जानते हैं यहाँ पे लेपड़ जो हता है सीछ बात को चालें पता वह तो होला बैश एक पन इस जबकि जो leopard होते है उसका क्या होता है panthera pardus होता है और यहाँ पे अगर tiger की बात करें इसी क्या कहते है टाइगर को देखे यहाँ पर दिया हुआ है टाइगर को कहते हैं पैंथरा टिग्रिस क्या कहते हैं पैंथरा टिग्रिस कहते हैं इसे हिंदी में बाफ कहते हैं लियो को क्या बोलते हैं पैंथरा लियो कॉम कहते हैं लोएन शेर कहते हैं लेपरड को क्या कहते हैं यहाँ पैं और देखिए यहाँ पे और कुछ एग्जामप्ल की बात करेंगे यहां पे चीता की बात करते हैं किसकी बात करते हैं जिसे क्या जैंकिन्ट करते हैं extinct का मतलब क्या होता है मैंने खाव विलुप्त हो जाना तो हम यहाँ पे carnivora जो गन है इसमें आने वाले member के example डिसकस कर रहे है अब देखिए यहाँ पे हम एक और example पढ़ते हैं जो कि क्या है house cat house cat मतलब billy का जो आप यहाँ पे scientific name डिसकस करें यह क्या होता है मैंने का domestic जो भी cat होती है उसका scientific name phallus domesticus होता है जब कि dog का क्या था canis familiaris था तो हमने यहाँ पे सारे species के बारे में देखा तो generally carnivora जो है basically order में आते हैं अब इसी से particular यहाँ पे next slide डिसकस करने वाले हैं जो कि है यहाँ पे next particular जो यहाँ पे order होता है once होता है इसके बारे में यह point given है हम इसे हम डिसकस कर लेते हैं देखिए यहाँ पर जो next order है यह क्या it is about order ctc ठीक है यहाँ पे ctc की बात करते हैं तो कि ctc जो गन होते हैं order होते हैं इसमें कौन-कौन से लक्षन दिखाए देदें देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि यह कैसे होते हैं यह जो हैं समुद्री जल में पाए जाते हैं किसमें मैंने का यह sea water में मिलते हैं किसमें मिलते हैं यह sea water में sea water मतलब समुद्री जल में पाए जाते हैं और ये कैसी दिखते हैं मैंने का it is just like a fish fish like marine जो mammals होते हैं जो की समुद्री जल में पाए जाते हैं वो इस particular gun के सदश्य होते हैं अब देखिए इसके बाद यहाँ पर और क्या होता है मैंने का यहाँ पर four limb जो है मैंने का यह swimming में तैरने में क्या करते हैं swim करने में help करते हैं अब देखिए यह सीटेसी order की बात किया हमने तो यहाँ पर यह कैसे इनका appearance कैसे होता है fish like दिखाई देते हैं she water में मिलते हैं साथ साथ हमने देखा कि इसमें four limb अग्रव यहाँ पर पाद की बात करते हैं तो वो modify होकर के pedals बनाते हैं जो कि कौन सा work कर रहे हैं जो कि swimming का work करते हैं चीक है साथ साथ हमने यह देखा कि यहाँ पर क्या absent होता है देखिए यहाँ पर hair absence of hair and the skin gland यहाँ पर इनके तउचापे hair मतलब यहाँ पे roam नहीं पाए जाते साथ साथ यहाँ पे तउचापे पाए जाने वाली गरंतियां भी नहीं पाए जाती यहाँ पर testis की बात करें तो यह कैसे होते हैं abdominal होते हैं extra abdominal नहीं होते हैं यह उदर गुखा के inside मतलब अंदर पाए जाते हैं, यहाँ पे देखिए यह impotent character है, जिसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे double star mark किया है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर एक special type के structure की बात करेंगे, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं, बलबर, क्या कहते हैं, इसे क particular order में पाए जाने वाला भी लाक्षनी गुंदर्म है, your answer will be about CTC order, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, thick layer, एक मोटी इस्तर present है, किसकी, मैंने का fat की, जो वसा है, उसके एक मोटे इस्तर का पाया जाना, कहाँ पर, मैंने कहा below the skin, मतलब यहाँ पे skin के नी order में मिलते हैं, अब देखिए, यहाँ पर example की बात करते हैं, first example देखिए, यहाँ पर क्या है, blue whale, क्या है, blue whale है, कव ही हम basically यहाँ पे scientific name क्या है scientifically इससे हम विज्ञाने की नाम जो अगर बात करें यह होता है bellenoptera क्या होता है bellenoptera musculus क्या होता है bellenoptera musculus होता है और blue whale क्या होते है मैंने का यह सबसे largest living animal है ठीक है और यहाँ पे largest living animal है और इसका wet की बात करें तो wet कितना होता है 1500 ton या फिर 150 ton होता है इसका weight ठीक है अब देखिए मैंने का यहाँ पर first example blue whale second example हमने कहा यहाँ पर क्या है sperm whale third example dolphin dolphin भी हमने यहाँ पर basically यह देखा कि dolphin जो है देखिए हम इसी particular यहाँ पर next segment के दर लीट करते हैं यहाँ वह next यहाँ पर order होता है, यह क्या दिया हुआ है, मैंने का it is about the order proboscity, चीक है, यहाँ पर अगर हम next order की बात करें, यह क्या है next order, next gun दिया हुआ है, यहाँ पर proboscity के बारे में, यह कैसे होते हैं, मैंने का यह terrestrial होते हैं, कैसे होते हैं, यह terrestrial होते हैं इसका मतलब ये है ये स्थलिये प्रकार के होते हैं क्या से होते हैं ये ये स्थलिये प्रकार के होते हैं और ये जो हैं large बड़े size के होते हैं और भारी animal होते हैं heavy animals होते हैं साथ साथ इसमें कहेंगे कि क्या present होता है इसमें मैंने का इसमें यहां पर प्रेजेंट होते हैं, यह काफी बड़े होते हैं, क्या होते हैं, वेरी लार्ज होते हैं, और किसकी तरह होते हैं, मैंने कहा यह पंके के समान होते हैं, फैन लाइक होते हैं, यहां पर पाए जाने वाले पिन्नी जो हैं, वो बहुत जिदा लार्ज साइस के हैं, सास साथ यहां पर हम यह कहां रहे हैं कि यह fan-like होते हैं यहां पर कुछ एक सुंडिका जैसे स्टॉक्चर स्टॉक्चर प्रिजिंट होते हैं मैंने का प्रेजेंस वॉडिफाइड अपर लिप अद्धन नोस अब देखिए यहां पर प्रॉबलसी मेंぎ किसमें- अपर लिप में- किसमें- अपर लिप में- और सा थह यहां पर नोस में किया करता है अब देखे- यहां पर नेक्स्ट पर्थेसिंया, यहां परเกए दिया हुआ है कि presence of tusk, tusk क्या होते हैं, tusk जो है basically यहां पे elephant की बात करें, तो उसमें पाई जैनर्वल टिथ को क्या कहते हैं, tusk कहते हैं, तो यहां पे क्या present होता है, यहां पे tusk present होता है, which are modified into the upper incisor, जो कि यहां पे तित के ही part होते हैं, upper zone में present जो incisors तित होते हैं, जो कि cutting का work करते हैं, उसमें modify हो जाते हैं, देखिए, testis यहां पर भी क्या है, abdominal है, next particular example की बात करें, सीधा से example है elephant, क्योंकि elephant में ही क्या होता है, tusk होता है, जिसका economical importance भी होता है, arctic method भी होता है, बहुत सारे जो costly यहां पे आ elephant कहते हैं, इसकी बात करें, या फिर हम African elephant की बात करें, जिसका यहां पे scientific name क्या होता है, logzodonta africana, क्या होता है, logzodonta africana होता है, यहां पे two species के बारे मैं ने देखा, यहां पे देखिए, हम next order की बात करते हैं, next order क्या है, इस joint basically यह आपको रिखाई दे रहा है, order artiodactyla, order artiod strategal dactyla gang की बात करते हैं, तो इसमें 15 जाने वाले legs कैसे होते हैं, लंबे होते हैं, जिके़, बिलकुल नॉर्मल से character से झसे हमें क्या करना है, study करना है, theory का part है, basically यहां पे देखिए, 4 present होता है, अगर यहां पे पाई जाने वाले digits की बात करते हैं, इसमें पाई जाने वाल कि बात कर रहे हैं first example very first example is always always मतलब यहां पे sip मतलब hair की बात करें इसे में आते हैं साथ साथ अगर camel की बात करें इसमें पाए जाने वाले RBC जो है kendra qth होते हैं अप वाद था हमने previous लेक्टर में देखा था तो camel जिसे कहते हैं Camelast के इसमें पाए जाने वाले RBC में क्या प्रिजेंट होता है Nucleus present होता है इसे लिए इसमें Kendraक युक्त Nucleated RBC present है मैंने का God बक्री की बात करें इसे कहते है कैप्रा सकेंड क्या है मैंने का उसके बाद next है कौौ कौकौ यहां पे scientific name क्या होता है बॉस इंडिकस क्या होता है बॉस इंडिकस फिर मने कहा यहां पे नील गाय नील गाय भी इसी ही पर्टिकुलर और में आते हैं क्योंकि इसमें आप ने देखा होगा पैल लंबे होते हैं दो उसे चार उंगलियां होती है ठीक है अब देखिए नेक्स है इसमें जिराफ में क्या प्रेजिंट होता है सबसे अधिक बड़े कार के हिर्दे और सबसे अधिक बड़े कार के जो है ग्रास नाल का पाया जाना जिराफ का इंपोटेंट करेक्टर है मस्क डियर मस्क डियर इंपोटेंट यहां पे एक्जामपल होते हैं और इसमें पाई एलीट करते हैं हम next particular order के तरफ और यह क्या है order parisodactyla क्या है मैंने का यह है order parisodactyla देखिए इस order में हमें क्या-क्या पढ़ना होता है मैं आपको बता दूँ कि इस order में हमें basically यह पढ़ना है कि इसमें आने वाले यह जो भी animals होते हैं उसमें canines प्रकाल के जो टिथ होते हैं वो क्या होते हैं बहुत small होते हैं इसी कनायन का काम क्या होता है tearing, farhta का work होता है यहाँ पे small होता है यह फिर यह पूरा طडर से क्या होता होते हैं अगर यहां पर अंगलियों की बात करें तो पिछले वाले जो वह देखा था हमने ओडर वहां पर दो से चार थे यहां पर कितने होते हैं 123 होते हैं और इसी पाटिकुलर इस पाटिकुलर में क्या होते हैं इसके यहां पर अगर बात करें यहां किसको चुछ करते हैं मैंने का यह तेजी से दोड़ते हैं और इसमें पाएज जैने वाले केवल तीसरी उंगली ही यहां पर अर्थ के सर्फेस को पृत्वी को क्या करती है गमन के दोरान टच करती है ठीक है केवल थर्ट डिजिट ही टच करेगी अब देखिए यहां पर नेक्स यहां पर पढ़ते तो क्या कहेंगे अगर यहां पर थर्ट एक्जामबल की बात करें यह जैबरा इसका जो है सांटिफिक नेम क्या होता है इसे कहते हैं इक्वर्स जैबरा ठीक है अब देखिए लास्ट एक्जामपल है यहां पर राइनोसिरस जिसे हम कहते हैं सिंगल हॉर्ण गेंडा अब अब देखिए यहां पर हम बात करें कि हॉर्ण तो यहां पर क्या होता है अब सेंट है लेकिन एक सिंगल सिंगल हॉर्ण गेंडा मतलब यहां पर एनिमल है जिसमें क्या होता है एक्सेप्शनली यहां पर हॉर्ण प्रिजेंट होता है चिक है अब देखिए यहां पर लास् के बारे में हम पढ़ने वाले हैं जो सबसे important है हम अगर especially human being की बात करें homo sapiens इसी में आते हैं primates में आते हैं तो यह important है अगर यहां पे order primates की बात करते हैं तो primates में basically वो सारे animals आते हैं जो कि क्या होते हैं मैंने का तो सबसे बुद्धी जी भी होते हैं most intelligent type की जो animals हैं वो ऐसी primates में आते हैं इनके अगर हम basically किसकी बात करें मैंने कहा their cranial capacity is the maximum देखिए cranial capacity क्या है इसे हम basically CC से represent करते हैं तो मैंने कहा यह जो CC से cranial capacity मतलब यहां पे brain की जो capacity होती है उसे हमने कहा क्या cranial capacity कहते हैं जो की near about मैंने कहा 1400 CC के near about होता है और यह human के evulation वाले phases पे dependent करता है normally यहां पे 1400 CC का दिमार्ग जो है human being रखता है अब देखिए यहां पे अगर इसके female की बात करें तो female जो है वो क्या दर्शाती है यहां पे primate में आने वाले जो मादा प्रिजाती है वो आर्थव चक्र menstrual cycle को regular basis पे हर 28 days के period पे क्या करती है show करती है human being के case में ठीक है हालांकि यह menstrual cycle की timing अलग-अलग primate में अलग-अलग हो सकते है हमने यहां पे especially human beings की बात की इसमें सीधे example की बात करते है given given क्या है smallest apps कहते है और basically यहां पे gorilla आएगा given के साथ का gorilla क्या है largest app largest apps किसे कहते है मैंने का gorilla है और यहां पे smallest क्या है smallest यहां पे given है third example सीधे देखते है monkey monkey of the modern word आधुनिक युग का जो monkey है बंदर है जिसे क्या कहते है spider monkey इसका common name है यह हमारा basically third example था सीधे यहां पे कुछ last example देखने वाले है यह क्या इस joint basically यह है यहां पे monkey चीक है यहां पे again monkey की बात करें इससे पहले हमें देखा था monkey of modern word जो से हमने spider monkey कहा यहां पे हम fourth example discuss कर रहे है monkey of old word जिसे क्या कहते है research monkey कहते है और यह वही monkey है जिसमें यहां पे rh factor की discovery ही भी थी चीक है rh factor की discovery आपने rh factor के बारे में circulation वाले chapter में पढ़ा होगा जब हम heart वाले chapter के बारे हम discuss करते हैं प्रशंत्रन कंत्र के बारे में पढ़ते हैं तो वहां पे land designer नामक एक विज्ञानिक थे और winner land designer और winner ने rh system की खोज research में की थी जब यहां पे abo system अलग लग परकार के blood group पढ़ते हैं उसके बाद का topic होता है rh system तो इसी research monkey इसी monkey of old world में rh system की discovery भी थी मैंने बता दिया next example है chimpanzee क्या है चिंपांजी है इसे pen कहते हैं और most intelligent app consider की जाते हैं सीधर यहां से question आएगा कि सबसे buddhi zivy app क्या है आपका answer वाद चिंपांजी बहुत बार आपको जो है medical exam के previous year के question में मिलेगा कि चिंपांजी वो तंधारी है mammal है जिसे pen कहते हैं सबसे यह क्या है intelligent app होते हैं अब देखे next example इसी particular primate gun का क्या है aurangutan क्या कहते हैं इसे कहते हैं aurangutan कहते हैं इसे pongo इसका common name होता है और इसे हम basically एक और common name provide कर सकते हैं यह क्या है यह है main of forest ठीक है यह basically क्या है मैंने का यहां पर main of forest इनके habitat के वैसिस पी यह नाम दे दिया गया है यहां पर आवास क्या होता है इस परकार के species का aurangutan का मैंने का यह जंगल में रहा करते थे इसे लिए क्या कितने इसे main of forest last example यहां पर human being को लिया है और यहां पर homo sapiens के बारे बताए हुआ है चिक हैं हमने यहां पर क्या क्या डिसकस किया मैंने इस particular lecture में members तंधारी work के classification की बात की उसको हमने 3 sub classes में डिवाइड किया और 3rd sub class जो यूथिरियंस होते हैं उसको हमने बहुत सारे order में डिवाइड किया उसमें आने वाले species और उसके characters को हमने क्या किया स्टड़ी किया ठीक है हमने इसी particular lecture के साथ यह जो हमारा quadrata phylum है इसके बारे में हमने complete discuss कर लिया है और उससे पहले हमने 1 to 11 phylum proto joa phylum से के बारे में यहां जो हम hemi quadrata phylum की बात करते हैं उसके बारे में हम क्या कर चुके हैं स्टड़ी कर चुके हैं इसी particular lecture के साथ हमारा पूरा animal diversity जन्तु जगत हमने क्या कर लिया है finish कर लिया है अब देखिए in the next lecture हम क्या study करने वाले हैं हमारे next lecture में सबसे ज़्यादा most interesting जो interesting topic है सबसे ज़्यादा interest create करने वाले mind में जो topic होता है वो होता है that is about the human physiology चीक है हम यहाँ पे human physiology को discuss करेंगे in the next lecture हम first of all यहाँ पे human physiology के कुछ एक basic बाते देखेंगे और उसका जो first chapter होता है according to NCRT उसको discuss करेंगे that is considered as a digestive system पाचन तंत्र को हम क्या करेंगे first of all discuss करेंगे तो कल के live session में आपसे मिलते हैं एक नए topic के साथ एक नए में कौन-कों से parts होते हैं किस तरह से सभी तरह के जो organ होते हैं वो आपस भी जुड़े हुए होते हैं interconnected होते हैं इन सभी के बारे में मैं आपको basic knowledge provide करूँगा और हमारा जो next topic है animal diversity के बात जो हम पढ़ने वाले हैं जंक तु जगत के बात सबसे ज़्यदा interesting topic पढ़ने वाले हैं वो क्या है human physiology है आप अधिक सहरी संख्या में हमारे साथ ज्वाइन हो human physiology का सबसे जो interesting chapter है digestive system उसको हम पढ़ने वाले हैं और अगर आपको इस particular lecture में किसी तरह का कोई doubt हो तो आप उसे comment box में mention करें चैनल को like और subscribe जरूर करें तब तक के लिए जय हिन जय राजधानी